नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशनल Gallery में। इस वीडियो में बचे bsc part 2। वैसे तो ये bsc part 2 जो अभी जिनका एग्जाम चल रहा है, ऑनर्स पेपर तो लगभग ख़त्म हो चुका है सभी बच्चे का, सब्सिडरी बाकी है। तो सब्सिडरी जो अब होने वाला है छठ के बाद, तो उसके लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक सब जो है ये जूलॉजी का, ये जो प्रोटीन है बच्चे, आपको जूलॉजी जिनका भी सब्सिडरी है उनको काम आएंगे। इसके अलावा कोई बच्चे अगर neet का तैयारी कर रहे हो या एमएससी एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ भी आपको ये टॉपिक काम करेगा। तो प्रोटीन से सारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बच्चे 2020 का सारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम आपको अपलोड कर चुके हैं अपने चैनल पे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा, आप देख लें। चाहे जूलॉजी हो, बॉटनी हो, केमिस्ट्री हो, फिजिक्स हो, मैथमेटिक्स हो, सभी का इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी बच्चे, मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी अगर पूछिएगा कि कौन क्वेश्चन आएगा, अधिकतर बच्चे पूछते हैं कि क्वेश्चन कहाँ से आएगा, तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सबसे पहले हायर प्रायोरिटी दें। सबसे ऊपर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लें। 2020 के क्वेश्चन को 3 से 4 बार अच्छे से पढ़ ले, जो हम वीडियो बनाए हुए हैं अच्छे से आप उसको अच्छे से देख के जाएं, 2 से 3 बार अच्छे से देख के जाएं, मोर देन सफिशिएंट है। उसके अलावा, उसके अलावा जो आपका सिलेबस है, जैसे जूलॉजी वाले का, जूलॉजी वाले का है सेल बायोलॉजी है, कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, विटामिन है, सब पर हम जैसे वीडियो अपलोड किए हुए ये सब देखे जाए अगर एक्स्ट्रा देखना है तो। ओके बच्चे, नहीं तो प्रीवियस ईयर देख लिए तो आपको 75% क्वेश्चन वहाँ बन जाएगा, और जो 25% रहता है वो आपको आता भी होगा, पहले से भी कुछ आपको आता है, वहाँ से आपको बन जाएगा, तो आपके लिए डिफिकल्ट नहीं रहेगा बच्चे। ओके, तो सबसे पहले हम बोले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लें। उसके बाद जो हम सीरीज चला रहे हैं प्रत्येक सब्जेक्ट का, जूलॉजी का भी है, बॉटनी का भी, केमिस्ट्री का भी, आपको देखते जाएँ, आपको सब्सिडी में दिक्कत नहीं होगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले बच्चे, एग्जाम के समय अगर कहीं क्वेश्चन अवेलेबल होता है तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा whatsapp number भी है, वहाँ हमें मैसेज कर सकते हैं। ओके बच्चे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे और पूरा वीडियो देखें, अंत तक पूरा वीडियो देखें। अब प्रत्येक वीडियो में कुछ ना कुछ ट्रिक बताते रहते हैं बच्चे, आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। ओके, चाहे आप neet का तैयारी कर रहे हो, ग्रेजुएशन में हो, या अगर फ्यूचर में एमएससी एंट्रेंस एग्जाम का तैयारी करना चाहते हैं तो वहाँ भी आपको हेल्प करेगा। आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट है ग्लूकागोन इज, ग्लूकागोन पढ़े होंगे, इंसुलिन ग्लूकागोन क्या है बच्चे, पेनक्रिएटिक आइलेट ऑफ लैंगरहैंस कभी पढ़े होंगे, पेनक्रिएटिक सेल का है आइलेट ऑफ लैंगरहैंस। उसमें दो प्रकार का सेल है, अल्फा सेल और beta cell. Alpha for glucagon, beta for insulin. Trick बताया हुआ याद करने का। neet में क्वेश्चन पूछता है कि आइलेट ऑफ लैंगरहैंस के अल्फा सेल से क्या रिलीज होता है, तो ग्लूकागोन। बीटा सेल से क्या रिलीज होता है, तो इंसुलिन। बच्चों को कंफ्यूजन रहता है इंसुलिन किससे सिक्रेट होता है और ग्लूकागोन किससे, तो alpha for glucagon, beta for insulin, ऐसे ध्यान रखें। तो ग्लूकागोन क्या है बच्चे, एक पॉलीपेप्टाइड है। क्या है, पॉलीपेप्टाइड है। ओके, इसका ग्लूकागोन का क्या काम है, तो ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को बढ़ाना, और इंसुलिन इसका एंटागोनिस्टिक है, उसका काम है ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को कम करना। ओके, Next, the simplest amino acid is, simplest amino acid कौन है? सिंपलेस्ट अमाइनो एसिड कौन है आपको पता है? सिंपलेस्ट अमाइनो एसिड है ग्लाइसिन। कौन है बच्चे? सिंपलेस्ट अमाइनो एसिड जो है ग्लाइसिन है। ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर आप जानते हैं? ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर हम आपको बताते हैं। ग्लाइसिन देखिए बच्चे, जब हम अमाइनो एसिड ड्रॉ करते हैं तो अमाइनो एसिड में दो तो इम्पोर्टेंट है बच्चे, एक तरफ तो N H two carbon chiral carbon होता है, एक तरफ एन एच टू, एक सी डबल एच, ये तो सभी में होगा, और एक हाइड्रोजन। ओके, ये तीन ग्रुप तो सभी में कॉमन है। चौथा ग्रुप बदलते रहता है। ये जो चौथा ग्रुप है कार्बन का टेट्रा वैलेंसी होता है, फोर्थ जो वैलेंसी है, यहाँ अगर हाइड्रोजन डाल देते हैं तो यही बन जाता है ग्लाइसिन। यहाँ अगर हाइड्रोजन डाल देते हैं बच्चे क्या बन जाता है? ग्लाइसिन। इसी को इसको कहते हैं सिंपलेस्ट अमाइनो एसिड। यही एकमात्र जो है जो कायरल नहीं होता है, नहीं तो इसके अलावा जितना भी होता है सब कायरल होता है। ठीक, हाइड्रोजन डाल दी तो ग्लाइसिन हो गया। अगर इसी को हाइड्रोजन हटा के हम सी एच थ्री डाल दें, मतलब मिथाइल ग्रुप डाल दें तो क्या बन जाएगा? एलेनिन। क्या बन जाएगा? एलेनिन। ध्यान रखें। थर्ड नंबर है which one is not an aromatic amino acid. इसमें से कौन जो है एरोमेटिक अमाइनो एसिड नहीं है? एरोमेटिक अमाइनो एसिड कौन नहीं है तो बच्चे methionine. Methionine is not a aromatic amino acid, ध्यान रखें। ये जो है tyrosine, tryptophan, phenyl alanine. Phenyl alanine है, ट्रिप्टोफैन है, दो तो है ही बच्चे, एक टायरोसिन भी होता है। याद रखिए टीटीपी, एरोमेटिक अमाइनो एसिड का ट्रिक क्या है तो TTP, tyrosine, tryptophan, phenyl alanine क्या है तो एरोमेटिक अमाइनो एसिड है, क्योंकि इसके पास बेंजीन रिंग है। इसके स्ट्रक्चर में क्या होता है बच्चे? बेंजीन रिंग होता है, इसलिए इसको एरोमेटिक अमाइनो एसिड बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है for the formation of protein amino acid are linked together by. कह रहा है for the formation of protein amino acid are linked together by. Protein formation के लिए अमाइनो एसिड को किससे जोड़ते हैं? तो ऑब्वियसली पेप्टाइड बॉन्ड, मतलब अमाइनो एसिड पेप्टाइड बॉन्ड से ही अटैच रहता है, तो वो क्या बनाता है? प्रोटीन बनाता है। ठीक है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है, the primary structure of protein is maintained by. MSc में आया हुआ तो क्वेश्चन आसान क्वेश्चन है लेकिन अच्छा क्वेश्चन है। The primary structure of protein is maintained by, इस प्रोटीन का जो प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है वो पेप्टाइड बॉन्ड से ही मेंटेन रहता है। ओके, यूजी में भी आया बच्चे, ग्रेजुएशन में पिछले साल आया हुआ, ध्यान रखें। प्रोटीन के बीच में पेप्टाइड बॉन्ड होता है, कार्बोहाइड्रेट में क्या होता है? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होता है, ध्यान रखें। फिफ्थ है usually amino acid are, usually amino acid क्या है तो बच्चे एम्फोटेरिक है। कुछ अमाइनो एसिड एसिडिक भी है, कुछ अमाइनो एसिड बेसिक भी है, कुछ न्यूट्रल और मैक्सिमम जो है न्यूट्रल होता है। एसिडिक अमाइनो एसिड आपको पता होगा कौन कौन है, एस्पार्टिक एसिड है, एस्पार्टिक एसिड, ग्लूटामिक एसिड, ये क्या है तो ग्लूटामिक एसिड, ये सब एसिडिक अमाइनो एसिड। बेसिक की बात करें तो बेसिक में है हिस्टिडीन है, बेसिक में कौन है? हिस्टिडीन है। तो हम हल्का फुल्का आपको बता देते हैं, हिस्टिडीन, आर्जिन है, लाइसिन है, हिस्टिडीन, आर्जिनिन, लाइसिन। ओके, और इसके अलावा जो भी है न्यूट्रल है, लेकिन यूजुअली हम क्या बोलते हैं एम्फोटेरिक होता है अमाइनो एसिड।
Six number, when a long polypeptide chain forms a spiral ring just like a spring around an imaginary axis, then this structure of protein is known as. उस स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं? सेकेंडरी स्ट्रक्चर। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में 2020 में पूछा हुआ था, अब देख सकते हैं। सेवेंथ है super folding of protein chain is known as. Protein chain के सुपर फोल्डिंग को क्या कहते हैं? वही जो स्ट्रक्चर बनता है उसको टर्सरी स्ट्रक्चर कहते हैं। सुपर फोल्डिंग जो स्ट्रक्चर बनाता है वो क्या है? टर्सरी स्ट्रक्चर है। सी ऑप्शन सही है। Next eight number, albumin found in wheat is known as. Wheat के अंदर जो एल्बुमिन होता है वो क्या है? तो लिकोसिन है। क्या बच्चे? लिकोसिन है। नेक्स्ट है globulin found in wheat is known as. Globulin found in wheat, wheat के अंदर जो ग्लोबुलिन मिलता है वो क्या है? वो है बच्चे आपको टूडास्टीन। वो क्या है? टूडास्टीन। ग्लोबुलिन जो है, ग्लोबुलिन के अंदर जो है वो क्या है? टूडास्टीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं tenth number, which of the following protein are insoluble in water but soluble in ethanol. कौन सा प्रोटीन है जो वाटर में इनसॉल्युबल है लेकिन इथेनॉल में मतलब ऑर्गेनिक सॉल्यूट में सॉल्युबल है? तो वो है आपका प्रोलामीन। कौन है? Prolamin, prolamine. Eleventh number, eukaryotic DNA contains. Eukaryotic DNA के अंदर क्या होता है? हिस्टोन प्रोटीन पढ़ेंगे। हिस्टोन प्रोटीन क्या होता है? तो आर्जिनिन रिच, लाइसिन और आर्जिनिन होता है, बेसिक प्रोटीन होता है हिस्टोन प्रोटीन। ट्वेल्थ, इसलिए तो डीएनए क्या है बच्चे? डीएनए है एसिडिक और हिस्टोन प्रोटीन क्या है? बेसिक है, तभी तो दोनों आपस में इंटरेक्ट होते हैं। ट्वेल्थ है which of the following are known as plant protein. इसमें से किसको प्लांट प्रोटीन कहते हैं? तो प्रोलेमिन, प्रोलेमिन को प्लांट प्रोटीन भी कहते हैं। नेक्स्ट है बोन्स कंटेन। बोन्स के अंदर क्या है? तो बोन्स के अंदर केराटिन भी होता है, कोलेजन भी होता है, इलास्टिन भी होता है, फिब्रिन भी होता है। ये और ऑप्शन आंसर दिया हुआ है एक, तो इसको हम सेटिस्फाई नहीं है बच्चे, इसको हम इसे अभी आपको बता नहीं सकते हैं, इसको आप रखें, इसको बाद में डिस्कस करेंगे। फिफ्टीन नंबर है स्क्लीरोप्रोटीन। स्क्लीरोप्रोटीन आर क्या होता है? तो स्क्लीरोप्रोटीन को फाइब्रस प्रोटीन भी कहते हैं, पहले तो ये ध्यान रखें, ये है simple protein. Scleroprotein are simple protein. Sixteen number, which includes monoamine carboxylic acid. कह रहा है इसमें से कौन है जो मोनोअमीन कार्बोक्सिलिक एसिड है? तो वो है आपका एलेनिन। मोनोअमीन, एक अमीन, मोनो अमीनो, एक अमीनो कार्बोक्सिलिक एसिड, वही बताए थे आपको स्ट्रक्चर बच्चे, एक तरफ एन एच टू था, एक तरफ सी डब्ल्यू एच था और हाइड्रोजन, ये तो कंपलसरी है सभी अमाइनो एसिड में होगा। और हाइड्रोजन लगा देते तो ग्लाइसिन, लेकिन सी एस थ्री लगा देते तो बच्चे वो क्या बन जाता था? एलेनिन। वही है मोनोअमीन, एक अमीन हो, मोनोअमीन कार्बोक्सिलिक एसिड तो है एलेनिन, ध्यान रखें इंपॉर्टेंट है, वीवीआई कर ले बच्चे, एमएससी के लिए इंपॉर्टेंट है।
कॉमन नेम पूछ देता, घुमा फिरा के नाम पूछा आपका एलेनिन का, स्ट्रक्चर आना चाहिए आपको। Fibroin is found in, seventeen number fibroin किसमें मिलता है? तो मेज के अंदर फिब्रियन मिलता है। Eighteen number mucin of saliva is a, saliva के अंदर जो म्यूसिन होता है वो क्या है? तो ग्लाइकोप्रोटीन है। Mucin of saliva is a glycoprotein. Nineteen casein of milk is a, milk का जो कैसीन है वो क्या है आपको? फॉस्फोप्रोटीन है। Twenty number the tertiary structure of protein is mostly dependent on, protein का जो टर्सरी स्ट्रक्चर होता है किससे डिपेंड होता है मोस्टली? तो हाइड्रोफोबिक बॉन्ड पे। Twenty one the structural unit of protein is, protein are the polymer of, आसान क्वेश्चन है, protein are the polymer of amino acid, बहुत आसान क्वेश्चन है। जिससे nucleic acid are the polymer of nucleotide, nucleic acid are the polymer of nucleotide, DNA RNA पढ़ते हैं आप। Twenty two number in this structure of amino acid hydrogen bond is formed between, कर हाइड्रोजन बॉन्ड किस किस के बीच में फॉर्म्ड है बच्चे? तो डी ऑप्शन है थ्री एंड फाइव के बीच में। Which of the following structure, structure formula of glycine, glycine का स्ट्रक्चर फॉर्मूला पूछ लिया है। ग्लाइसिन, एलेनिन और सेरीन, ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है, इसलिए इसको तो आपको आना ही चाहिए बच्चे। बताए थे ग्लाइसिन का सिंपलेस्ट स्ट्रक्चर है ये, जो आपका बी नंबर स्ट्रक्चर है, ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर है। क्या है तो कार्बन है, सी डब्ल्यू एच, एक तरफ एन एच टू डाल दीजिए, जो टेट्रा वैलेंसी होता है कार्बन, एक तरफ एन एच टू, एक तरफ सी डब्ल्यू एच, एक तरफ हाइड्रोजन और एक तरफ दोनों तरफ हाइड्रोजन, ये तीनों तो कंपलसरी है, ये हाइड्रोजन, ये सी डब्ल्यू एच, ये एन एच टू, ये तो कंपलसरी सभी अमाइनो एसिड में। हाँ, हाइड्रोजन लग गया तो क्या बच गया, फोर्थ वैलेंसी पर ये ग्लाइसिन बच गया। हाइड्रोजन को हटा देते तो क्या, और सी एच थ्री लगा देते तो एलिनिन बन जाता, और इस स्थान पर यदि हम C S two O H लगा दें तो ये बन जाएगा सेरीन। क्या बन जाएगा, सेरीन। तो ग्लाइसिन, एलिनिन, सेरीन आपको ध्यान रखना चाहिए, एन सी आर टी में दिया हुआ है, ये आपसे कहीं भी पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ग्लाइसिन, एलिनिन, सेरीन। फिर से बता दिए, इसको आप अच्छे से देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चे twenty four number, the amino acid which are necessarily required in the diet of hetero heterotrophic organism are called. करा वो अमाइनो एसिड जो हेट्रोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म को नेसेसरली मतलब बहुत ही आवश्यक है, उसको क्या कहते हैं तो एसेंशियल अमाइनो एसिड। क्या कहते हैं बच्चे, essential amino acid. Amino acid को दो बेसिस पे बांटा गया है, जो ट्वेंटी प्रकार का, बीस प्रकार का अमाइनो एसिड आप पढ़े होंगे, तो बीस प्रकार का अमाइनो एसिड उसमें दस प्रकार का क्या है तो दस दस जो अमाइनो एसिड है वो हमारे बॉडी में सिंथेसाइज्ड नहीं होता है। दस हमारे बॉडी में सिंथेसाइज्ड होता है, दस हमारे बॉडी में सिंथेसाइज्ड नहीं होता है। तो जो सिंथेसाइज्ड नहीं होता है उसको हम बाहर से लेते हैं, उसको हम कहीं से लेते हैं, या तो प्लांट से लेते हैं या एनिमल से लेते हैं। तो जिसको हम बाहर से अपने डाइट में लेते हैं उसको क्या कहते हैं, एसेंशियल अमाइनो एसिड। क्या कहते हैं बच्चे, essential amino acid. Essential amino acid के अंदर दस है, कौन है तो आइसोल्यूसिन है, ल्यूसीन है, लाइसिन है, Isoleucine, leucine, lysine, phenylalanine, methionine, tryptophan, valine है, थ्रियोनिन है, आर्जिनिन है और हिस्टिडीन है, हिस्टिडीन है और आर्जिनिन है। ये एक ट्रिक है बच्चे, इल I T इल P M T, इल P M T go to V T. हाँ, आपको अगर ट्रिक चाहिए तो आप हमें कमेंट में लिखें, हम आपको ट्रिक बताएंगे, नहीं तो ये पूरा ट्रिक है एसेंशियल अमाइनो एसिड का। एसेंशियल याद करवा दिया जाता है दस को, और जो दस को बच गया वो क्या होता है, नॉन एसेंशियल अमाइनो एसिड हो जाता है, जिसमें क्या है, सिस्टीन है, सेरीन है, एस्पार्टिक एसिड है, ग्लूटामिक एसिड है, टायरोसिन है, प्रोलीन है। ओके बच्चे, ये सब नॉन एसेंशियल है, लेकिन जो एसेंशियल हमें याद करा दिया जाता है कौन कौन है, isoleucine, leucine, lysine, phenylalanine, methionine, tryptophan, valine, threonine, histidine, arginine. आप भी आसानी से बोल पाइएगा जब आपको याद हो जाएगा। तो बच्चे ट्रिक आपको चाहिए तो कमेंट सेक्शन में लिखें, क्योंकि यहाँ स्पेस नहीं हमारे पास, इसे नहीं लिख पाए हैं, हम आपको अलग से वीडियो बना देंगे ट्रिक पर। ओके, नेक्स्ट है twenty five, which of the following is sulphur containing amino acid. इसमें से कौन है जो सल्फर कंटेनिंग अमाइनो एसिड है? आसान क्वेश्चन है। सिस्टीन, मेथियोनिन, सिस्टीन सभी क्या है तो सल्फर कंटेनिंग है, ऑल ऑफ these. याद रखें सल्फर कंटेनिंग अमाइनो एसिड में सिस्टीन, मेथियोनिन, सिस्टीन है, सब है। Twenty six है, which of the following is essential amino acid. इसमें से कौन है जो असेंशियल अमाइनो एसिड है? अगर ट्रिक आपको याद होता है L P M T go to V T, तो यहाँ से बता सकते हैं, तो वहाँ सबका हम नाम लिए थे, आइसोल्यूसिन था, ल्यूसिन था और मेथियोनिन था। L P M T, M जो है मेथियोनिन को रिप्रेजेंट करता है, तो डी ऑप्शन है। ट्रिक चाहिए बच्चे या तो हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं या व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं बच्चे, हम आपको ट्रिक अपलोड कर देंगे। ओके बच्चे, थोड़ा अभी हम चूँकि ऑब्जेक्टिव ही सॉल्व कर रहे हैं और ऑलरेडी आपको बोल ही रहे हैं, सब चीज़ तो बोल ही रहे हैं, यदि आप खुद से लिख सकते हैं तो और अच्छी बात है। फिर से बोलते हैं trick, L P M T go to V T, okay, इसी में दस आ जाएगा। ट्वेंटी सेवन है, on an average percentage of the total dry weight of an living organism constituted of protein is about. कर टोटल ड्राई वेट का प्रोटीन कितना बनाता है किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म में, तो प्रोटीन का कंट्रीब्यूशन है ट्वेंटी फाइव से थर्टी फाइव परसेंट, बी ऑप्शन है। Twenty eight, which one is negative charge amino acid at P H seven. कर पी एच सेवन पर कौन है निगेटिव चार्ज अमाइनो एसिड, तो एस्पार्टिक एसिड। कौन है? एस्पार्टिक एसिड, डी ऑप्शन ध्यान रखें। Twenty nine, energy liberated by oxidation of gram protein account. एक ग्राम प्रोटीन अगर होगा तो कितना एनर्जी इलेबरेट होगा, तो four point one calorie. Thirty, which one of the following is a simple protein. इसमें से कौन है जो सिंपल प्रोटीन है, तो एल्बुमिन एक सिंपल प्रोटीन है। Thirty one, the amino acid which contain sulphur atom is, the amino acid which contain sulphur atom is तो सिस्टीन। ऊपर भी देखे थे मेथियोनिन, सिस्टीन, साइस्टीन देखे थे, वही है। Thirty two, albumin are, albumin क्या है इसमें बच्चे, तो एल्बुमिन नन ऑफ these, ना ही सिंपल प्रोटीन है।
एल्बुमिन एकदम सिंपल प्रोटीन है, सिंपल ग्लोबुलर नहीं है, ध्यान रखिए सिंपल ग्लोबुलर शब्द का यूज किया इसलिए गलती हो गया। कंजुगेटेड भी नहीं है, डेराइव्ड भी नहीं है। एल्बुमिन क्या है बच्चे? सिंपल प्रोटीन है, तो none of this, D option सही है। सॉरी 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 बच्चे, ए ऑप्शन सही है। एल्बुमिन क्या है तो सिंपल ग्लोबुलर प्रोटीन या सिंपल प्रोटीन कुछ भी कर सकते हैं। Albumin are simple globular protein, option A सही है। Thirty three, any change in structure and और composition of natural protein is called. Natural protein के किसी स्ट्रक्चर में हम चेंज कर देते तो क्या होगा? डीनेचुरेशन, उसको क्या कहेंगे? डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन पढ़े होंगे। प्रोलीन इज, प्रोलीन क्या है तो अमाइनो एसिड है, एसेंशियल है या नहीं है? एसेंशियल नहीं है बच्चे, इसलिए तो पहला ऑप्शन नहीं होता। एल पी एम टी में जो पी में है वो क्या है? फिनाइल एलेनिन है। प्रोलीन कोई एसेंशियल अमाइनो एसिड नहीं है, नॉन एसेंशियल, इसलिए एक अमाइनो एसिड है। Thirty five, which one of the following is not a sulphur containing, इसमें से कौन सल्फर कंटेनिंग नहीं है? आसानी से आप बता सकते हैं, ये तीनों तो सल्फर कंटेनिंग है, ग्लाइसिन एक सल्फर कंटेनिंग नहीं है। ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर आपको आना चाहिए बच्चे, ग्लाइसिन, सेरिन और एलेनिन का बता चुके हम ऊपर। थर्टी सिक्स है, which of the following will be different in different animals, अलग अलग एनिमल्स में क्या डिफरेंट होता है? तो प्रोटीन अलग अलग एनिमल में डिफरेंट होता है। ए इम्यूनोग्लोबुलिन इज, इम्यूनोग्लोबुलिन क्या है तो four chain protein molecule. Immunoglobulin पढ़े होंगे आप इलेवेंथ ट्वेल्थ के एनसीईआरटी में, हेल्थ एंड डिजीज चैप्टर में बच्चे, आईजीजी एंटीबॉडी के बारे में जब पढ़े होंगे तो वहाँ पर फोर चेन प्रोटीन मॉलिक्यूल होता है। तो देखिए जैसे प्रोटीन के बारे में बच्चे एक क्वेश्चन पूछा हुआ है, फिफ्टी फाइव क्वेश्चन नंबर है, which of the following is not true about secondary structure of protein. Primary secondary tertiary structure के बारे में पूछता है क्वेश्चन। सभी क्वेश्चन हम अपलोड किए हुए हैं, सारा का आंसर हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा बच्चे, पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस किए हुए हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं। ओके, जिसके इसका आंसर ये है, hydrophilic hydrophobic character of amino acid reside in its secondary structure. तो वो आप देख लेते हैं तो आपको कहीं दिक्कत नहीं होने वाला है। प्लीज़ आप प्रीवियस ईयर वीडियो अच्छे से देखें, दो से तीन बार देख लें उसको, आपका एग्जाम अच्छा ही जाएगा बच्चे, गारंटी है अच्छा ही जाएगा। मैक्सिमम क्वेश्चन आप कहीं से भी पूछ ले, सभी यही बोलते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लो, तो आप भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख के जाएँ। और जो हमारा सीरीज है विटामिन प्रोटीन ये सब जो अच्छे से पढ़ाएँ वो सब देख लें, मोर देन सफिशिएंट है। तो बच्चे यहीं पर वीडियो कंप्लीट करते हैं। तो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। और जो बच्चे सब्सक्राइब किए हुए हैं हमारे चैनल को धन्यवाद, जो नहीं किए हुए हैं प्लीज़ धन्यवाद सब्सक्राइब कर ले बच्चे, क्योंकि एग्जाम के समय में अगर कुछ अवेलेबल होता है तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। धन्यवाद दोस्तों।